हलो, गुड मॉनिंग डियर श्टूडेंट, आई एम रेनु यादो, आज के इस वीटियो में मैं आप लोगों को फिफ्ट क्लास की हिंदी रेडर में सेकंड चैप्टर पढ़ाऊंगी, इसमें सेकंड चैप्टर है लालबादूर सास्त्री, लालबादूर सास्त्री भारत के दूसरे प्रधान मंत्री थे, चलिए इनके विश्मे में देखिए, एक अत्यंत गरी परिवार में जन्मा बालग भी अपने परिश्टरम सद्गुडों, वाद्रन संकल्प के द्वारा इतिहास में अमर हो जाता है, इसके जोलंत उदारण थे भारत के दुतियो प्रधान म जुबान में, देखिए, सक्ति माने कठोड़ता और जुबान माने आवाज, भगवान को ये बिल्कुल भी पसंद नहीं है कि कोई सक्त जुबान से बात करे, इसलिए जीव में हड़िया नहीं होती है, यह पंक्तिया उस महापुरुस के हैं, जिने हम गुदली के लाल मानत हैं, जिनोंने नारा दिया था जैजवान, जैकिसान, जिनके जीवन का लच्छ था, मधूर बचन, उच्च विचार, वे थे हमारे भूत पूर प्रधान मंतरी लाल बहादुर सास्त्री, इतना ही नहीं, दो अक्टूबर इतिहास का ऐसा दिन है, जिस दिन दो महापुरुस ने जन्म लिया, पहले राष्ट पिता महत्मा गांधी और दूसरे लाल बहादुर सास्त्री, लाल बहादुर सास्त्री जी का जन्म उत्तर प्रधेश के रामनगर के एक साधारन परवार में 2 अक्टूबर 1904 में हुआ था, इनके पिता सार्दा पुरसाद एक स्कूल में अ इच्छा ग्रहण की थी, जब सास्त्री जी के एवल तेड़ वर्स के थे, तभी इनके पिता जी का देहान्त हो गया, जब सास्त्री जी के सिर्फ तेड़ साल के थे, तभी इनके पिता जी स्पायर हो गया थे, इनके परिवार पर मुसीपतों का पहार दोड़ा, जब पिता से अपनी कोई भी मदद नहीं मांगी वे उने ही लेकर अपने पिता के घर चली गई सास्ट्री जी को नाना हजारी प्रसात खूब लाद प्यार करते थे मिन्सु में बहुत ब्रेम करते थे उनके पास रहकर सास्ट्री जी कुछ समय तक पढ़े कुछ समय तक अपने नाना के घर पर पढ़े परन्तु उनके नाना का भी देहान थो गया और फिर से उन पर विपत्तियों का पहार तूट पड़ा अपनी पढ़ाई पूरी करने के लिए वे मामा के घर बना रशा गये और किसी तरह अपना गुजारा करने लगे यह आपका कंप्लीट हो गया पहला पेज था इसके आगी इसी चैप्टर का कुछ अगली वीडियो में आपको पढ़ाया जाएगा ओके थेंक्यू